अब बात करते हैं रिवा की जहां फसल का बुवाई का सीजन आते ही किसानों की समस्या खड़ी हो जाती है विश्व का पेट भरने वाला अनदाता स्वैम खाद बीच के लिए भटकता रहता है चुनावी मौसम के साथ बरसाथ का मौसम है और जिसके लिए किसान अपनी खेतों में वुवाई की तयारी के साथ साथ चुनावी बहार को भी छेल रहा है लेकिन एक बार फिर से किसानों के सामने खाद बीच की समस्या खड़ी हो गई है ये समस्या उन किसानों को ज्यादा है जिनके रिलिपुस्तिका पैंकों में बंधक है किसानों की समस्या को लेकर किसान नेता सुपरत मरीतर पाठी ने बताया कि सहकारी पैंक के तुगलकी फर्मान के चलते ही किसानों को खाद बीज नहीं मिल पा रहा है किसान नेता ने प्रशासन से मांग की है कि समय पर किसानों को खाद भी जुपलब्ध कराया जाए जिसे कि वो समय पर बो नी कर सकें कि यह सोच लिए मिलाई तुमने का है कुम हंजी दे जाए अतनी पब्लिद मर रहा थी मुझ के प्यासों लड़का बाच्चा मने छोड़ के गा ओमने ही मिल रही आ है कि अधिन बात है लगातार महगाई बढ़ रही आप देखी रहे हैं रीजल भी महगा है हमारे किसान खेती की त्यारी में हैं खरीब की त्यारी में हैं हमारे केंदी शाकारी बैंक ने एक टुगलगी आदेश जारी किया था कि जिन किसानों की भूम कहीं मार्गेज है उन्हें खाद नहीं दी जाएगी दो सालों से हमारे किसान एक एक बोरी खाद के लिए परेशान है आप सोचिए कि साकारी समितियों से किसानों को खाद नहीं मिल लही है पहले किसानों को 0% में साकारी समितियों से खाद मिल जाती थी अब सासन ने ये नियम बना है कि हमारे रिवा केंदी साकारी बैंक ने ये नियम बना है समस्य परे है सूजरा के थिकार के ताहित भी जानकारी मागी गई कि जो नियाम है उसके लिखी जानकारी दे दीजिए लेकिन बैंक ने जानकारी नहीं दी हमारे जिले में 118 सेवा साकारी समितिया है दो करोड के लगभग किसानों के सेर जमा है तो हम आपके चैनल के माद्यम से मानिमुकमंतरी जी से और जिला प्रशाशन से मांग करते हैं कि किसार किसे बासाकारी समितियों में खाद की उपलबदा करा दीजिए चुनाओं का सीजन तो चल ही रहा है किसानों को खरीब की खेती के लिए खाद की अवश्कता है किसानों को अधर में न लटकाए रखें